राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हमारे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, बसंत पंचमी आते ही बसंत ऋतु की शुरुआत हो जाती है। बसंत पंचमी का दिन ज्ञान की देवी माँ सरस्वती को समर्पित है। इस दिन माँ सरस्वती को ज्ञान और वाणी की शक्ति के रूप में पूजा जाता है। मान्यता है कि बसंत पंचमी के दिन माँ सरस्वती की पूजा करने से बुद्धि और ज्ञान बढ़ता है। इस बार बसंत पंचमी 26 जनवरी दिन गुरुवार को है। इस दिन कई दिव्य दुर्लभ संयोग बनने से यह बसंत पंचमी और भी ज़्यादा खास हो गई है। आज की इस वीडियो में हम आपको बसंत पंचमी के इस अद्भुत संयोग पर करने वाला एक बहुत आसान उपाय बताने जा रहे हैं। उपाय करने के लिए स्वच्छ पीले रंग के वस्त्र धारण करें। अब अपने मंदिर के सामने आसन बिछाकर बैठ जाएँ। भगवान जी के सामने एक शुद्ध घी का दिया जलाएँ और एक सुगंधित धूपबत्ती जलाएँ। इसके बाद आप माँ सरस्वती जी को हल्दी या फिर पीले रंग के चंदन से तिलक करें और उन्हें पीले रंग के पुष्प अर्पित करें। पीले रंग के ही मिष्ठान का भोग लगाएँ। इसके बाद आप एक पीले रंग का धागा लें। इस धागे को पानी से धोकर साफ कर लें, फिर इसके ऊपर गंगा जल डालकर इसे शुद्ध करें। फिर माँ सरस्वती जी की चालीसा का पाठ करते हुए आप इस धागे में ग्यारह गांठ लगाएँ। गांठ आपको थोड़ी थोड़ी दूर पर लगानी है। गांठ लगाने के बाद आपने माँ सरस्वती को जिस हल्दी या चंदन से तिलक किया है, अब उस हल्दी को आप धागे की हर गांठ पर लगा दें। जैसे माला का जाप करते समय माला पकड़ते हैं, उसी तरह आप धागे की पहली गांठ को अपने अंगूठे और उंगली के बीच में दबाएं। फिर माँ सरस्वती जी के मूल मंत्र ओम एम सरस्वती नमः का ग्यारह बार जाप करें। एक गांठ पर जाप करने के बाद आप धागे की दूसरी गांठ को उंगली और अंगूठे के बीच में दबाएं और फिर से ओम एम सरस्वती नमः मंत्र का ग्यारह बार जाप करें। इसी तरह आपको धागे की हर गांठ पर ग्यारह ग्यारह बार ओम एम सरस्वती नमः मंत्र का जाप करना है। सभी गांठों पर जाप करने के बाद आप इस धागे को अपने दाहिने हाथ की मुट्ठी में दबाकर ग्यारह बार भगवान विष्णु जी के महामंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय का भी जाप करें। अब आप इस धागे को माँ सरस्वती जी के चरणों में रख दें। इसके बाद भगवान श्री गणेश की आरती करें, माँ सरस्वती की आरती करें, भगवान विष्णु जी की आरती करें। आरती करने के बाद आप इस धागे को भगवान श्री गणेश, माँ सरस्वती जी और विष्णु जी के चरणों से स्पर्श कराएं। फिर इस धागे को अपने दोनों हाथों के बीच में दबाकर हाथ जोड़कर आप भगवान श्री गणेश, माँ सरस्वती, भगवान विष्णु जी से सभी कार्यों में सफलता की प्रार्थना करें।
आप विद्यार्थी हैं या रोज़गार की तलाश कर रहे हैं तो परीक्षा में सफलता की प्रार्थना करें। व्यापारी हैं तो व्यापार में उन्नति की प्रार्थना करें। आपके जो भी कार्य रुके हुए हैं उन्हें पूरा करने की प्रार्थना करें। इन शुभ योग में इस तरह पूजा करने से अब ये सिद्ध धागा हो गया है। अब इस सिद्ध धागे को आप अपने हाथ की कलाई पर बाँध लें। पुरुष और अविवाहित कन्याएँ इस धागे को अपने दाहिने यानी कि राइट हैंड की कलाई पर बांधें और विवाहित महिलाएँ इस धागे को अपने लेफ़्ट हैंड की कलाई पर बांधें। धागा आपको तीन बार लपेट कर बांधना है। इस तरह धागा बांधने से त्रिदेव, ब्रह्मा, विष्णु, महेश और तीनों देवियों, माँ लक्ष्मी, माँ पार्वती और माँ सरस्वती की कृपा प्राप्त होती है। धागा बांधते समय आप मुट्ठी को बंद रखें। इस धागे को बांधने से त्रिदेव त्रिदेवियों के साथ साथ बृहस्पति देव की भी कृपा प्राप्त होगी। यह एक सिद्ध रक्षा सूत्र है, इसे आप अपने हाथ में बांधे रखें। इससे आपको हर कार्य में सफलता प्राप्त होगी, असाध्य कार्य भी पूर्ण हो जाएँगे। और त्रिदेव और त्रिदेवियों के साथ साथ बृहस्पति देव की भी कृपा आप पर बनी रहेगी। अगर आपके पास पीले रंग का धागा नहीं है तो आप लाल रंग की मौली यानी कि कलाबे पर हल्दी लगाकर उसे पीले रंग का करके भी आप यह उपाय कर सकते हैं। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। Please like, share and subscribe. Thanks for watching. Radhe Radhe.